How to fix Facebook can't find account problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर एक एरर देख सकते हैं, ठीक है, तो ये जो है दोस्तों मुझे भी आ रहा था। तो यदि दोस्तों आपको भी इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखने को मिल रहा है और आपके जो स्क्रीन है उसमें भी कुछ इस तरह का एरर आपको दिखाई दे रहा है, तो ये जो एरर है वो किस वजह से आ रहा है, कैसे करके यहाँ पर आप जो है इसको फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर थोड़ा बहुत कुछ जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप अच्छे से देखिए वीडियो को और अच्छे से समझिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो खुद ब खुद ही सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, और उसको आप खुद ही फिक्स कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये जो प्रॉब्लम है आपके अकाउंट पे बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को जाके सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जो है लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं ये प्रॉब्लम किस वजह से आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैंने जैसे कि आपको कहा, ये जो प्रॉब्लम है आपके अकाउंट पे से नहीं आ रहा है, ठीक है। ये जो एरर है ये दोस्तों आपको तब दिखाई देगा जब आप यहाँ पर कुछ गलतियाँ कर देते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने कोई पासवर्ड जो है गलती कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों सिर्फ पासवर्ड ही नहीं, आप ये दोस्तों यहाँ पर अपना जो फ़ोन नंबर है उसको भी गलत तर-, ग-, गलत तरीके से ऐड करते हैं, सारे साथ आपका जो पासवर्ड है उसको भी गलत तरीके से ऐड करते हैं, तब आपको इस तरह का एरर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जब भी आप Facebook पर अपना लॉगिन इन्फो ऐड करें तो दोस्तों आपका जो यहाँ पर मोबाइल नंबर है, ठीक है, ये वाला, आप इसको बिल्कुल सही से ऐड करें, ठीक है, एक भी गलतियाँ नहीं होने चाहिए। साथ ही साथ आपका जो यहाँ पर पासवर्ड है उसको भी बिल्कुल ध्यान से आप ऐड करें, ठीक है, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम दोबारा से ना आ जाए। तो दोस्तों आपको सिर्फ यही दोनों का जो बात है वो ध्यान पे रखना है, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों आप जब सही तरीके से अपना फ़ोन नंबर, सही तरीके से अपना पासवर्ड को ऐड करोगे तो प्रॉब्लम अपने आप ही सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों कभी-कभी हो क्या जाते हैं, ये एरर आपके पास एक बार आ जाते हैं, उसके बाद दोस्तों जा नहीं रहे होते, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपली एक बार जो अपना Facebook है उसको प्ले स्टोर पर जाके एक बार चेक करना है कि अपडेटेड वर्जन का है या नहीं है, ठीक है, सबसे मेन बात। तो ये जो है अपडेट वर्जन का तो होना चाहिए यहाँ पर।
ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी अपडेट और आ चुका है। तो दोस्तों आप जाके अपडेट करें, उसके बाद सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करके आपका जो एप्लीकेशन एंड परमिशन है उसमें जाइए और ऐप मैनेजर पर जाइए। ठीक है, तो यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पे सर्च करना होगा आपका Facebook. तो आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे Facebook पर जाना है। Facebook पर जाके दोस्तों आपको फोर्स स्टॉप कर देना है, ओके पर क्लिक कीजिए। उसके बाद इंटरनल स्टोरेज पर जाइए, क्लियर डेटा पर क्लिक कीजिए। ठीक है, जैसे आप क्लियर डेटा पर क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। ओके पर क्लिक करके आपको यहाँ पर डेटा को क्लियर अप कर देना है। तो डेटा क्लियर करने के बाद दोस्तों आपका जो परमिशंस वगैरह है यहाँ पर उनको अलाउ करें। ठीक है, उनको अलाउ करने का तरीका दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का है। तो आपको एक एक करके सबको अलाउ कर देना है। ठीक है, कैमरा को भी अलाउ करना है और कैलेंडर आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कर दीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद Facebook को दोबारा से ओपन कीजिए। अच्छे से अपना जो ईमेल आईडी है उसको ऐड करें। ठीक है, आपका जो लॉगिन इन्फॉर्मेशन है, आपका जो फ़ोन नंबर है उसको आप अच्छे से ऐड करें। उसके बाद पासवर्ड जो है वो भी आप बिल्कुल सही ढंग से ऐड कर दीजिए। ठीक है, आपका पासवर्ड सही होना चाहिए, आपका जो फ़ोन नंबर है वो सही होना चाहिए या तो फिर आपका ईमेल आईडी। ठीक है, तब जाके आप जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो बस दोस्तों यही है इसका सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद होगा। किसी भी तरह का इशू, किसी भी तरह का प्रॉब्लम आपको दोबारा से आ जाते हैं तो आप हमें comment सेक्शन पर comment कर दीजिएगा या तो फिर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.